जय हिंद डियर स्टूडेंट, हमारा एनडीए का सार जो सीरीज चल रहा था उस सीरीज का आज ये थर्ड एपिसोड है। बच्चों, इस सीरीज को देख करके जरूर आपको ये महसूस हो रहा होगा कि एनडीए एग्जाम का जो लेवल है हमारे लेवल से बहुत ज़्यादा नहीं है, यानी कि हम जो कुछ पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, उन्हीं चीज़ों के सब आसपास से हमारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। तो आज बच्चों जो हमारा थर्ड एपिसोड जो है इस एनडीए सार सीरीज का, इसमें आज हम लोग वर्ष 2022 का जो पहला एनडीए का एग्जाम था हमारा फर्स्ट, उस एनडीए के 10 क्वेश्चंस के बारे में आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो ज़रूर हम लोग देख रहे होंगे कि इस सीरीज से आपके जो टॉपिक वाइज जो क्वेश्चन है वो भी कवर हो रहे होंगे और आपको एक आइडिया भी मिल रहा होगा कि किस तरीके से हमारे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और उनका लेवल कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नहीं है, एक सामान्य लेवल से हमारे क्वेश्चन बन रहे हैं। तो बच्चे आज के सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो हमारा है आज का, वो लिखा है, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार निम्नलिखित में से वृष्टि स्पुष्ट या क्लाउड बर्स्ट की विशेषता कौन सी है? According to the Indian meteorological department, IMD का नाम आपने सुना होगा, ठीक है। Which of the following are the features of the cloud burst. यहाँ पर एक वर्ड हमारे सामने आया है क्लाउड बर्स्ट, है ना, जिसको हम लोग बादल का फटना भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बादल का फटना, ठीक है। तो बादल का फटना क्या होता है? तो आप लोगों ने सुना होगा बच्चों कि जब आपका कंडेंसेशन दो पहाड़ियों के बीच में बहुत अत्यधिक मात्रा में होता है तो वहां पर जलवाष्प जो होगी वो पानी की बूंदों में बदलेगी, और यदि वहां तापमान में कमी होगी तो वो बदल जाएगी किसमें? आइस वगैरह में। या फिर सामान्यतः क्या होता है बच्चों, जैसे मान लीजिए पहाड़ी है और इधर से हम लोग देखेंगे अरब सागर की शाखा और इधर से बंगाल की खाड़ी की शाखा जाकर यदि आपस में मिलती है तो उस स्थान पर हम लोग देखेंगे क्लाउड बर्स्ट होता है। क्या होता है? क्लाउड बर्स्ट, बादल का फटना, ठीक है, बादल का फटना। एक होता है बच्चों ब्रस्टिंग ऑफ मानसून और एक होता है ब्रस्टिंग ऑफ क्लाउड, बादल का फटना, ठीक है। अब पहली इसमें विशेषता दे रखी, सीमित भौगोलिक क्षेत्र में अल्प समय में अत्यधिक वर्षण, सही बात है, यानी कि जहां भी क्लाउड बर्स्ट होगा वहां हैवी प्रेसिपिटेशन होगा उस स्पेसिफिक एरिया में जहां पर क्लाउड बर्स्टिंग हुआ है, ठीक है, शॉर्ट पीरियड के लिए, कम समय के लिए। आपने हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड वाले पार्ट में अधिकांशतः देखा होगा। दूसरा है सामान्यतः मानसून अवधि के दौरान होता है और यह आकस्मिक बाढ़ एवं भूस्खलन को प्रेरित करता है। तो यह सेंटेंस भी सही है बच्चों, क्योंकि जब क्लाउड बर्स्टिंग होगी, अत्यधिक मात्रा में वर्षा होगी तो बाढ़ भी आएगा, और जब चट्टानों के ऊपर इतनी तेज गति से पानी गिरेगा तो मुलायम चट्टान टूट करके नीचे भी आएगी, तो भूस्खलन का कारण भी बनेगी, लैंडस्लाइडिंग का भी, ठीक है। आकाश में वहां सडनली बाढ़ भी आएगा। आपने उत्तराखंड में धौली गंगा, ऋषि गंगा, जोशीमठ वाले क्षेत्र में सामान्यतः एक घटना आपने देखी होगी। और तीसरा ये बोल रहा है कि मानसून अवधि के दौरान ही होता, तो ये बात भी सही है, क्योंकि मानसून वाले पार्ट में हम जब देखेंगे तो वहां पर हम लोग देखेंगे मॉइस्चर कंटेंट ज्यादा होता है उस समय, और उसी समय दक्षिण पश्चिम मानसून की जो दोनों शाखाएं हैं हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड होते हुए पंजाब वाले क्षेत्र में जाकर के मिलती हैं, ठीक है। तो हमारे यहाँ दोनों पॉइंट सही है बच्चों, पहला जो सेंटेंस वो भी सही है और दूसरा जो सेंटेंस वो भी सही है, यानी कि according to this options option C is the correct answer, है ना। यानी कि मानसून जो है हमारा, उसका जो मानसून की अवधि के दौरान बादलों के फटने की जो घटनाएं हैं वो एक स्पेसिफिक प्लेस पर कम समय के अंदर अत्यधिक वर्षा करवाती है। और इसका कारण हम लोग क्या बता रहे हैं, या तो आपका मानसून का दो पहाड़ियों के बीच में जाकर के फंस जाना और वहां पर अत्यधिक मात्रा में संघनन के कारण उनका बर्फ में बदल जाना और फिर अचानक से उस प्रेसिपिटेशन या उस क्लाउड के द्वारा उस मॉइस्चर को छोड़ देना, या फिर यहाँ जहां पर दो आपकी अलग अलग शाखाओं का आपस में मिलना, वहां पर भी हम लोग क्लाउड ब्रस्टिंग वाली घटनाएं बच्चों देखते हैं। और अधिकांशतः हम लोग मानसून ब्रस्ट जो वर्ड सुनते हैं ये हमेशा हम लोग देखेंगे जब मानसून आता है जून के महीने में, तो केरला कर्नाटका वाले भाग पर ही अत्यधिक मात्रा में हम लोगों को देखने को मिलता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम लोग नेक्स्ट देखें, क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेकंड है आज का, वो है कि पृथ्वी की आकृति और अमाप अमाप पर हम होने वाली एक सामूहिक चर्चा में तीन विद्यार्थियों ने निम्नलिखित विचार व्यक्त किए हैं। In a group discussion on shape and size of the earth, three students state the following points. पहला एक स्टूडेंट बोल रहा है पृथ्वी की आकृति मूलतः लक्षवत यानी कि चपटा या गोलाब है। ठीक है, तो हम बोलते हैं कि पिचका हुआ है नॉर्थ और साउथ पोल की तरफ से, यानी कि पहला विद्यार्थी सही बोल रहा है। दूसरा है पृथ्वी की ध्रुवीय व्यास यानी कि हम पोलर जो डायमीटर की बात करेंगे वो विषुवतीय व्यास से अधिक है, तो बच्चों ये गलत है। आपने देखा होगा ये हमारा अर्थ है, तो ये जो हमारा इक्विटोरियल है, है ना, विषुवतीय जो व्यास है, क्या बोल रहे हैं हम लोग, जो पोलर डायमीटर है तो ये पोलर डायमीटर आपका होगा, है ना, और ये कौन सा होगा, इक्विटोरियल होगा। तो इक्विटोरियल जो आप देखेंगे विषुवतीय जो व्यास होगा वो अधिक होगा किससे, ध्रुवीय व्यास से। लेकिन ये क्या बोल रहा है, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से अधिक, मतलब ये उल्टा बोल रहा है। बोलना इसको ऐसा चाहिए था इस विद्यार्थी को कि विषुवतीय व्यास पृथ्वी के ध्रुवीय व्यास से अधिक होता है, यानी कि स्टेटमेंट सेकंड हमारा रॉन्ग है। और तीसरा बोल रहा है कि विषुवतीय क्षेत्र में विद्यमान उभार पृथ्वी के परिक्रमण के कारण होता है। यहाँ पर ये गलत शब्द उपयोग करके लेके आ गया, यहाँ रिवॉल्यूशन की जगह रोटेशन लिख देता तो शायद ये विद्यार्थी भी सही हो जाता बच्चों। तो हम लोग देख रहे हैं जो क्वेश्चन नंबर सेकंड हम लोग देखें, इसमें पहला स्टेटमेंट हमारा राइट है, यानी कि विद्यार्थी फर्स्ट जो है वो सही स्टेटमेंट दे रहा है, बाकी विद्यार्थी सेकंड और थर्ड गलत स्टेटमेंट दे रहे हैं। इस क्वेश्चन में यदि हम लोग देख रहे हैं तो ऑप्शन ए हमारा सही होगा, केवल पहला विद्यार्थी सही है, विद्यार्थी दूसरा और तीसरा गलत है। यहाँ पर विषुवतीय व्यास अधिक है ध्रुवी से, और यहाँ पर परिक्रमण के कारण नहीं बच्चों, परिभ्रमण के कारण ऐसा होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आज का। समाचार देखते समय आप किसी स्थान के बारे में सुनते हैं जिसके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना है, आप उस स्थान के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तथा आप उस मानचित्र पर ढूंढना चाहते हैं, आपको निम्नलिखित में से किसकी सहायता या किसकी आवश्यकता होगी ताकि आप मानचित्र पर उस स्थान को पता लगा सके। बच्चों आज ये बात बहुत कॉमन हो गई, आप कहीं पर भी किसी अननोन प्लेस पर जाते हैं जहां आपने पहले नहीं देखा होगा, तो आप सामान्यतः मोबाइल उठाते हैं और उस जगह का आप लोग क्या करते हैं, गूगल मैप में जाकर के आप इंटर कर देते हैं। और जब आप उस प्लेस पर जाकर के पहुंचेंगे तो गूगल मैप में नीचे आपने देखा होगा और लिखा होता है कि वो प्लेस किस लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड पर लोकेटेड है, किस अक्षांश और देशांतर रेखा पर स्थित है।
तो पहला ऑप्शन बोल रहा है उस स्थान का केवल अक्षांश नहीं, सिर्फ केवल अक्षांश नहीं बता सकता, देशांतर भी चाहिए। उस स्थान का देशांतर नहीं, हमें अक्षांश और देशांतर दोनों की आवश्यकता है। तो उस स्थान के अक्षांश और देशांतर दोनों, लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड, है ना, बोथ लेटीट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड के बेसिस पर ही हम क्या कर पाएंगे, उस स्थान को हम लोग मानचित्र पर बहुत अच्छे से देख पाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। यदि उस प्लेस के बारे में हमें एग्जैक्ट यदि क्या करना है, इंफॉर्मेशन लेना है, कहाँ पर वो लोकेटेड है, तो हमें बेस्ट इंफॉर्मेशन कौन देगा बच्चों, लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड देगा। अक्षांश और देशांतर रेखा उसके बारे में हमें सटीक जानकारी दे देगी किस प्लेस पर वो लोकेटेड है। ठीक है, यहाँ पर अक्षांश और देशांतर के साथ उसने उच्चता भी लिखा था, अल्टीट्यूड, तो अल्टीट्यूड से हमारा कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर की तरफ बढ़े। वैश्विक अवस्थिति प्रणाली ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम जो जीपीएस है उसके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, है ना। आपको रॉन्ग स्टेटमेंट यहाँ पर क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। ठीक है, नॉट करेक्ट. आप क्वेश्चन को ठीक से पढ़ लीजिएगा। पहला है, यह पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे उपग्रह के नेटवर्क पर आधारित है, ये बात तो सही है। ठीक है, जो सैटेलाइट होते हैं उसी से कनेक्टेड होते हैं ये जीपीएस जो होते हैं, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। यह त्रिकोणीय पद्धति पर आधारित होते हैं, it is based on the system of triangulation, ये बात भी सही है। और तीसरा, जीपीएस रिसीवर अक्षांश, देशांतर और उच्चता के संदर्भ में स्थान बताते हैं, लोकेशन बताते हैं, तो ये भी सही है। अब चौथा आप स्टेटमेंट देखो, it provide information exactly for the military operation, है ना, ये सिर्फ किसको या केवल सैन्य अभियानों के लिए ही सूचना प्रदान करता है, तो बच्चों ये तो गलत है। अभी हम थोड़ी देर पहले ही पढ़कर आए कि जीपीएस हम ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम आजकल हमारी कारों में हम लोग लगवाते हैं, बाइक वगैरह में, ठीक है, ताकि उसकी लोकेशन हम लोग ट्रेस कर रखें, है ना, कहाँ कहाँ वो चलकर आया है, कौन उसको किस प्लेस तक बोल के लेके गया था और कहाँ तक चला कर लेके आए हैं, है ना। हम लोग आजकल उसको चोरी वगैरह से बचने के लिए भी हम लोग उसमें जीपीएस इनबिल्ड करवा देते हैं, और आजकल कई सारे एडवांस कारों के अंदर हम लोग देखते भी हैं। तो हम लोगों को भी तो इन्फॉर्मेशन जीपीएस दे रहा है, जबकि यहाँ तो फोर्थ स्टेटमेंट बोल रहा है कि सिर्फ सैन्य ऑपरेशन के लिए ये इन्फॉर्मेशन देता है। तो ऑप्शन डी जो बच्चों वो कैसा है, रॉन्ग है, यानी कि ये आपका जीपीएस के बारे में सही नहीं है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, डी हो जाएगा। ये सभी को जानकारी देता है, ना कि सिर्फ सैन्य अभियान को। नेक्स्ट हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर आज का जो हमारा है फाइव, पृथ्वी ग्रह की परिक्रमा की गति से पृथ्वीवासी अनभिज्ञ रहता है, यानी कि हम लोग इस अर्थ पर खड़े हैं, बैठे हैं, लेटे हैं, हम लोगों को आभास नहीं होता कि हमारा अर्थ रोटेशन रिवॉल्यूशन कर रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है, वो बोल रहा है, है ना, पृथ्वीवासी अनभिज्ञ रहते हैं क्योंकि पहला, भूपृष्ठ पर प्रत्येक स्थान के लिए कोणीय वेग स्थिर होता है। पृथ्वी भूपृष्ठ पर प्रत्येक स्थान के लिए कोणीय वेग स्थिर रहता है, यानी कि the angular velocity is constant for the each place on the earth surface, सही है। दूसरा, पृथ्वी के साथ वायुमंडल परिक्रमा करता है, यह भी सही है। और तीसरा, निकट की कोई ऐसी वस्तु नहीं है जो या तो स्थिर है अथवा पृथ्वी की गति से भिन्न गति पर विद्यमान है, जो है वो काफी दूर है, जो है वो काफी कहाँ है, दूर है। तो बच्चों हमारे तीनों स्टेटमेंट राइट है, one two and three, one two and three तीनों ही स्टेटमेंट बच्चों हमारे यहाँ पर क्या है, सही है। तो ऑप्शन हमारा कौन सा हो जाएगा? डी। 117 का हम लोग देखेंगे तो 117 नंबर क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या है बच्चों? डी है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आज का जो क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा, पहाड़ी क्षेत्र में यात्रा के दौरान आपको एक विशालकाय गोलाश्म भी दिखता है जो भारी वर्षा के कारण अलग हो गया है, पहाड़ से नीचे गिर गया है। निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया, किन प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप ऐसा हुआ होगा? ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे हैं एक मैसिव बोल्डर है, है ना, बड़ा सा आपका क्या है, विशालकाय एक गोलाश्म है, टुकड़ा है पत्थर का, आप ऐसा मान लीजिए। Which was loosed by the heavy rains, जो किसके कारण नीचे आया है? भारी वर्षा के कारण। और कहां आ रहा है? नीचे आ रहा है, डाउन हिल हो रहा है, है ना। तो ये किसका रिजल्ट है, ऐसा पूछना चाह रहा है। तो बच्चों पहला लिख रहा है वृहद क्षरण, है ना, mass wasting. Generally mass wasting गुरुत्वाकर्षण के कारण होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण जो पार्टिकल्स है वो नीचे मूवमेंट करके आते हैं। इरोजन, हवा के साथ, पानी के साथ, हिमानी के साथ जो पार्टिकल्स नीचे आते हैं उस प्रक्रिया को हम हिमानी अपरदन कहते हैं, इरोजन कहते हैं। और ताप दाब ये आदि किसी क्रिया के कारण जब कोई चट्टान अपने ही स्थान पर छोटे छोटे भागों में टूट जाए तो अपक्षय कहलाता है। क्या कहलाता है? अपक्षय। तो देखो भारी वर्षा हुई होगी तो वेदरिंग हुआ होगा, ठीक है, कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स ने काम किया होगा तो नीचे खिसक के आया होगा, और नीचे जब वो आया होगा चलकर तो वो प्रक्रिया कौन सी होगी? अपरदन होगी। नीचे जब वो वेदर्ड मटे, पहले टूटा होगा छोटे छोटे टुकड़ों में, वो कहलाया अपक्षय। क्या कहलाया? अपक्षय। फिर जब वो नीचे लुढ़क करके आया तो नीचे लुढ़क कर आने की प्रक्रिया क्या कहलाई? अपरदन, जिसको हवा पानी या कौन लेकर आ रहा होगा? हिमानी, ठीक है। और उसमें थोड़ा बहुत सहयोग किसका होगा? गुरुत्वाकर्षण बल का होगा। इसलिए हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर जो हमारा 118 है, उस 118 में तीनों ही जो आपके फिनोमिना है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तीनों ही आपके जो प्रक्रिया है वो वहां पर काम कर रही है। वृहद क्षरण भी काम कर रहा है, अपरदन भी काम कर रहा है और अपक्षय भी काम कर रहा है। यानी कि ऑप्शन आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर 118 का आपको ऑप्शन क्या मिल जाएगा बच्चों? डी। 118 का ऑप्शन आपको क्या मिल जाएगा? डी। यानी कि उसमें मास वेस्टिंग भी होगा, उसमें इरोजन भी होगा और अपक्षय भी होगा, इरोजन भी होगा और अपक्षय भी होगा, ठीक है। तो 118 का हमारा ऑप्शन क्या हो गया बच्चों? डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़े तो हम लोग देखेंगे 119 नंबर जो क्वेश्चन है हमारा वो क्या बोल रहा है? भूस्खलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? भूस्खलन मतलब लैंडस्लाइडिंग। पहला ऑप्शन है ये वर्षा के दौरान केवल हल्के ढलान पर घटित होते हैं, हल्के ढलान पर घटित होते हैं, जरूरी नहीं है, भारी ढलान पर भी हो सकते हैं और होते ही ज्यादा वहीं पर है। ये सामान्यतः प्रचुर मृत्तिका वाली मृदा में घटित होते हैं, क्ले रिच जो सॉइल होती है वहां पर होते हैं और भूकंप से भूस्खलन प्रेरित होते हैं, तो ये बात भी सही है। जहां पर हम देखेंगे अर्थक्वेक वगैरह की थोड़ी इंटेंसिटी ज्यादा होती है, खासकर आप देखेंगे हिमालयन रीजन में उत्तराखंड वाला जो क्षेत्र है वो सेस्मिक जोन में आता है और वो भी सेस्मिक जोन में नंबर फाइव में आता है, ठीक है। जहां पर रिक्टर स्केल पर आपने अल्मोड़ा वगैरह का नाम सुना होगा, तो अल्मोड़ा जो है वहां पर रिक्टर स्केल पर आप देखेंगे नाइन या नाइन के आसपास ही क्या आता है, अर्थक्वेक आता है। तो इन सारे क्षेत्र में हम लोग देखेंगे तो वहां पर आपको क्या मिलेगा, ज्यादा मिलेगा, लैंडस्लाइडिंग जो होगी वो ज्यादा होगी। तो ऑप्शन ए आप देख रहे हैं केवल हल्के ढलान, तो यहाँ हल्के ढलान नहीं लिखना था इसको, है ना। हल्के ढलान हम देखेंगे, भारी ढलान जहां पर ढलान ज्यादा होता है वहां पर भी होता है। तो 119 नंबर क्वेश्चन का आप देखेंगे तो कौन कौन से आपके ऑप्शन सही होंगे, ऑप्शन 2 और ऑप्शन 3, केवल 2 और 3 जो है, यानी कि ऑप्शन सी जो हमारा 119 का है वो राइट आंसर है। लैंडस्लाइडिंग जो हो रहा है, इस लैंडस्लाइडिंग के रिगार्डिंग हमें करेक्ट स्टेटमेंट को फाइंड करना था, तो हम यहाँ जेंटल स्लोप की बजाय हम देखेंगे स्टीप स्लोप पर भी होता है ये। क्ले रिच सॉइल में ज्यादा होता है क्योंकि वहां अनकंसोलिडेटेड सॉइल्स या पार्टिकल्स ज्यादा होते हैं, और अर्थक्वेक क्या करते हैं, लैंडस्लाइडिंग को बढ़ाते हैं। ये दोनों स्टेटमेंट सही है हमारा, ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है। नेक्स्ट हम देखिए क्वेश्चन नंबर 8 आज का, एक भौगोलिक परिघटना के बारे में निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। अति प्रवण पर्वत की ढाल से हिम और बर्फ की तेज धारा का गर्जन के साथ गिरना, यहां पर देखो हिम और बर्फ लिखा हुआ है इसने, ठीक है। दूसरा, या स्की करने वालों और पर्वतारोही के लिए जोखिमपूर्ण है। स्की मतलब हम देखेंगे बर्फ पर जो चलने वाले विमान होते हैं जिनको हम स्की वायुयान बोलते हैं, और इसमें मिश्रित रूप से पदार्थों का गिरना, लुढ़कना, फिसलना और बहना शामिल है। उपरोक्त विशेषताओं के साथ निम्नलिखित में से किस परिघटना का मेल है? ठीक है, पहला अवसर्पण, हिमधाव या एवालांच, भूस्खलन या शैल स्खलन। तो बच्चों जब यहाँ बात किसकी हो रही है, आइस की हो रही है, आप देखो है ना, torrents are snow and ice roaring down and steep mountain side, it is the hazardous for the skiers and mountaineers, it involve a mix falling of rolling, sliding and falling of the materials. तो यहाँ पर इसने लिखा है स्नो, यानी कि बर्फ जब टूट के नीचे आता है छोटे छोटे टुकड़ों में या बड़े वाले पार्ट में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एवालांचे बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, एवेलांचे, ठीक है। एक जब ज्वालामुखी जो बहता हुआ होता है उसको भी हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लोविंग एवालांचे। बहता हुआ लावा भी क्या कहलाता है, ग्लोविंग एवालांचे कहलाता है। तो यहाँ 120 नंबर क्वेश्चन में आप देख रहे होंगे ये तीनों जो घटनाएं इनका संबंध किससे है, ऐसे क्षेत्र जो ठंडे हैं जहां पर बर्फ का आच्छादन है, और जब बर्फ कहाँ आता है टूट करके नीचे, तो उस बर्फ के टुकड़े को जो नीचे टूट करके आ रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स वगैरह के कारण या मेल्टिंग के कारण, तो उसको हम क्या कहते हैं, एवेलांचे कहते हैं। और मान लीजिए कोई पर्वत थोड़ा रोही ऊपर चढ़ रहा है और ऊपर से आपका बर्फ का टुकड़ा आ रहा है, तो आप देखेंगे उसके लिए भी घातक होगा। और यदि कोई स्की है जो बर्फ पर हम देखते हैं, आप लोगों ने देखा होगा विमान भी चलते हैं और वहां पर कई सारे लोग भी आपने देखा होंगे, कहीं ना कहीं बर्फ वाले पार्ट पर जो फिसलन भरे क्षेत्र होते हैं वहां पर आ, करते हैं, फिसलते हैं, तो उन दोनों के लिए कैसे होंगे, घातक होंगे। तो इस घटना का संबंध हमने किससे, हिमधाव या एवालांचे, इसको हम हिम स्खलन भी कहते हैं शुद्ध हिंदी में। ये जो हिमधाव है, इस हिमधाव की जगह हिम स्खलन भी लिखा हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 9, निसर्ग गति निवार ताउते यास, ये किसके नाम है? तो बच्चों ये साइक्लोन के नाम है, ठीक है। निसर्ग हो गया, गति हो गया, निवार हो गया, ताउते, है ना, अम्फान, फणी, वायु, है ना, ये सारे के सारे जो है ये ट्रॉपिकल साइक्लोन है जो बंगाल की खाड़ी वाले क्षेत्र में या फिर अरब सागर वाले क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। और इनके अलग अलग समय पर, क्योंकि इनके नामनक्लेचर जो आपके 10-11 देश है प्रशांत महासा हिंद सॉरी हिंद महासागर के आसपास बसे हुए, वो पहले ही एक नाम की तालिका बना करके जारी कर देते हैं और आने वाले जो आपके चक्रवात होते हैं उनके नामनक्लेचर एक के बाद एक उस सीरीज में से, उस लिस्ट में से होते जाते हैं। तो निसर्ग, गति, निवार, ताउते, यास, ये सब क्या है? साइक्लोन है, चक्रवात है, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम लोग देखें आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संघ राज, राज्य क्षेत्र भारतीय रेल नेटवर्क के साथ 2021 में जुड़ा हुआ है? तो बच्चों अभी तक देखो हमारे देश में सिक्किम और मणिपुर ऐसे राज्य थे जो अभी रेल सेवा से जुड़े हुए नहीं थे, बाकी जगह हमने रेल सेवाएं लगभग पूर्ण कर ली है, ठीक है। तो वर्ष 2021 में हम लोग मणिपुर तक रेल को लेके चले गए हैं और 2023 तक हमारा सिक्किम जो राज्य है वो भी रेल नेटवर्क से कनेक्ट हो जाएगा। तो 2021 में हमने रेल नेटवर्क के साथ जोड़ा जो है स्टेट है वो हमारा मणिपुर है, और 2023 में जो हम लोग देखेंगे तो कौन सा हमारा स्टेट कंप्लीट वहां पर एसोसिएट हो जाएगा रेल के साथ में, सिक्किम भी हो जाएगा। तो आप लोग देखें हैं बच्चों 2023 तक लगभग भारत के सभी राज्य रेल कनेक्टिविटी से कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। कोई भी ऐसा राज्य भारत का नहीं रहेगा जहां रेल सुविधाएं उपलब्ध नहीं होगी। तो इस प्रकार से आज हम लोगों ने 2022 का जो पेपर फर्स्ट था उस पेपर फर्स्ट के हमने 10 क्वेश्चंस बच्चों सॉल्व किए हैं और आपने देखे होंगे काफी सारे सिंपल क्वेश्चन है और इस पेपर को आपको देखकर ये लग भी रहा होगा कि ये जो क्वेश्चन है इनका लेवल बहुत ज्यादा नहीं है। यदि हम सामान्य अतः यदि इस geography वाले सब्जेक्ट को 1 आवर पर डे भी यदि हम लोग दे रहे हैं, जहां भी जिस बुक को हम रिफर कर रहे हैं और हमारे टीचर को फॉलो कर रहे हैं, तो इजीली हमारा जो geography का 20 क्वेश्चन का जो एक पोर्शन है 80 मार्क्स एक बड़ा वेटेज रखता है। यदि इंग्लिश और फिजिक्स के बाद आप देखेंगे तो जीएटी वाले पार्ट में geography का एक बड़ा रोल होता है और इस geography पढ़ने से बड़ा एक फ़ायदा हमारे एसएसबी के अंदर भी नेबरिंग कंट्रीज और इन सब के बारे में अंडरस्टैंडिंग में बहुत अच्छी हमारी डेवलपमेंट देखने को मिलेगी। तो अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे बच्चों 2021 के पार्ट सेकंड, यानी कि 10 क्वेश्चन जो हमारे इसमें आज बच गए वो हम लोग अगले एपिसोड में हम लोग देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।